हेलो बच्चों, I am Santosh Kumar from New Age Coaching and I am back again with a new chapter for you, and this chapter belongs to the students of class 8th of Bihar Board. तो आठवीं क्लास के जो बच्चे Bihar Board का सिलेबस फॉलो कर रहे हैं उनकी किताब Radiance पार्ट 3, इसका चैप्टर नंबर 16 मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, that is harvesting rain. Harvesting rain, तो ये टाइटल कैसा लगता है आपको? रेन का मतलब तो बारिश है, लेकिन what is meant by harvesting? Harvesting का मतलब क्या है? Harvesting का मतलब आमतौर पर हम लोग क्या समझते हैं कि फसल की कटाई करना। जिस फसल की हम लोगों ने खेती की है, 3-4 महीने पहले बुआई की है, सिंचाई की है, जिसमें फूल आए, फिर उसके बाद उसमें बालियां आई हैं, अब फसल पक कर के तैयार है, तो अब हम उसकी कटाई कर रहे हैं, उसे घर ले जा रहे हैं। That is harvesting, harvesting of agricultural crop. और यहाँ हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Harvesting Rain, रेन की Harvesting करना है ना, बारिश की Harvesting करना। तो इंटरेस्टिंग है ना, काफी इंटरेस्टिंग है। So let's see what is written in warmer section. पहले देखते हैं वार्मर सेक्शन में क्या लिखा है। लिखा है do you like to play in the rain. तो मुझे लगता है आप में से कौन ऐसा बच्चा होगा, शायद ही ऐसा कोई बच्चा होगा जो बारिश में नहीं खेलना चाहता होगा, एक दो ऐसे हो सकते हैं। So do you like to play in the rain, list the things which you do in rain water. Have you ever seen people collecting rain water, how do they collect it. तो आप लोगों में से किन किन बच्चों को बारिश में खेलना पसंद है, और आप याद करने की कोशिश करो, आप चाहो तो एक लिस्ट भी बना सकते हो कि आप कौन-कौन से ऐसे खेल खेलते हो या काम करते हो बारिश के पानी के साथ में। और कभी आप लोगों ने लोगों को देखा है बारिश का पानी इकट्ठा करते हुए, और उसे वो कैसे इकट्ठा करते हैं? यही 3-4 सवाल हैं वार्मर सेक्शन में। तो मैं जानना चाहूँगा उन बच्चों से जो जिन्हें बारिश बहुत ही पसंद है और साथ ही साथ वो बारिश में बहुत सारा तरह-तरह का खेल खेलते हैं। एक काम तो सारे के सारे बच्चे करते ही होंगे, वो है कागज़ की नाव बनाना और उसे पानी में तिराना। कुछ एक बच्चों को बारिश होने के बाद मछलियाँ पकड़ना भी पसंद हो सकता है, ऐसा हो सकता है। Okay, so we are continuing the chapter. Have you ever collected rain water? My family used to collect rain water in buckets and the water was put to good use. तो यहाँ पर इस चैप्टर के जो लेखक हैं वो कह रहे हैं, पूछ रहे हैं कि आप लोगों ने कभी बारिश का पानी इकट्ठा किया है? वो अपने परिवार के बारे में बोलते हैं कि my family used to collect rain water in buckets and the water was put to good use, कि मेरा परिवार बारिश के पानी को इकट्ठा किया करता था।
और उसे अक्सर अच्छे काम के लिए इस्तेमाल करते थे। अच्छे काम में क्या बातें हो सकती हैं कि अगर बारिश का पानी इकट्ठा करके लोग चाहें तो उसे थोड़ा सा फिल्टर करके कपड़े धोने के लिए, नहाने के लिए, बर्तन धोने के लिए या कुछ और भी इस तरह के कामों के लिए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। So collecting water during the June showers, especially after facing severe water shortage all summer, was a thrilling experience. तो यहाँ पर लेखक ये बताना चाहते हैं कि किस तरीके से जब मई जून के महीनों में बहुत तेज़ गर्मी पड़ती है और काफ़ी दिनों तक लोगों को पानी की कमी भी हो जाती है, कई जगहों पर छोटे-छोटे जो तालाब होते हैं वो सूख जाते हैं, नदियों की धार पतली हो जाती है, लोगों के ट्यूबवेल से, लोगों के चापाकल से पानी आना कम हो जाता है, तो पानी की दिक्कत तो होती ही है ना। तो यही लेखक बता रहे हैं कि इस तरीके से काफ़ी दिनों तक जब पानी की शॉर्टेज रही और उसके बाद जब जून में बारिश हुई उनके घर के आसपास के गांव में, शहर में, तो उन्हें पानी इकट्ठा करना एक बड़ा ही थ्रिलिंग, एक मज़ेदार अनुभव रहा उनके लिए। So what's in the next paragraph? My adventure with rain water never stopped there. While teaching at a school in the Maldives, I saw rainwater harvesting. तो लेखक आगे बताते हैं कि बचपन में उन्हें ये जो बारिश का पानी इकट्ठा का इकट्ठा करने का काम बहुत मज़ेदार लगता था। तो ये जो रिश्ता रहा उनका बारिश के पानी के साथ में, ये यहीं ख़त्म नहीं होता है। आगे चल कर के जब लेखक बड़े हो जाते हैं और वो एक टीचर का काम कर रहे होते हैं Maldiv में, तो वहाँ भी उन्होंने Rainwater Harvesting, बारिश के पानी को अच्छे से इस्तेमाल करते हुए लोगों को देखा। कैसे देखा उन्होंने और Rainwater Harvesting होती क्या चीज़ है? So it is a method of collecting rain water for domestic purposes. Domestic purpose का मतलब क्या है? डोमेस्टिक पर्पस का मतलब है घर में पानी से हमें जो जो आ, काम करने होते हैं, जैसे हमें नहाने के लिए चाहिए, टॉयलेट के लिए चाहिए, आ, खाना पकाने के लिए चाहिए, पीने के लिए चाहिए, बर्तन धोने के लिए चाहिए, यही सारा डोमेस्टिक यूज है ना पानी का। तो लेखक का कहना है कि जब वो टीचर के तौर पर Maldiv में काम कर रहे थे तो वहाँ उन्होंने लोगों को बारिश के पानी को इस तरीके से इकट्ठा करते हुए देखा और वो बारिश के पानी को इकट्ठा करके अपने घरों में इन सारे कामों के लिए इस्तेमाल करते थे। तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग बात। The Maldives is an archipelago in southern Asia made up of a group of 1190 island. So mind the word 1190 islands. तो Maldiv क्या है? Maldiv बहुत सारे द्वीपों का एक समूह है, बहुत सारे छोटे-छोटे टापुओं का एक समूह है। और इसके टापुओं या द्वीपों की संख्या कितनी है? 1190।
और ये दक्षिणी एशिया में एक द्वीप समूह है, एक बड़ा प्यारा सा देश है। आ, ये ट्रैवलिंग डेस्टिनेशन भी है, अक्सर लोग यहाँ पर सैर करने के लिए, घूमने के पर्पज़ से भी जाते हैं। और इस चैप्टर के जो लेखक हैं उन्हें वहाँ पर टीचर के तौर पर काम करने का मौका मिला था। That's why he is sharing, that's why he is sharing his experience with us. इसीलिए वो अपना अनुभव हम लोगों के साथ में बांट रहे हैं। अब वो आगे क्या बताते हैं। So the islands receive rainfall from the north east monsoon and the south west monsoon. The rains are unpredictable and there is no fresh water available. तो ये एक चिंता की बात है कि वहाँ पर fresh water अवेलेबल नहीं है, पीने का पानी अवेलेबल नहीं है। जैसे हम लोगों के पास में सोर्सेज होते हैं कि we can get water from river, ponds, हमें धरती के नीचे से बोरिंग से भी पानी मिल जाता है। तो कुछ इस तरह की बात है कि Maldiv के पास में fresh water नहीं है। fresh water नहीं होने की एक और बड़ी वजह है कि वो तो बहुत सारे टापुओं का समूह है और टापू समुद्र में होते हैं और समुद्र का पानी खारा होता है जिसे आप पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो Maldiv जो इतने सारे टापुओं का समूह है, इसे बारिश कहाँ से मिलता है? इसे नॉर्थ ईस्ट monsoon से भी बारिश मिलता है और साउथ वेस्ट monsoon से भी बारिश का पानी मिलता है। और अक्सर आ, ये लोगों के लिए अंदाज़ा लगा पाना बहुत ही मुश्किल काम होता है कि कल बारिश होगी कि नहीं होगी, या इस अगले सीजन में, अगले बारिश के मौसम में कितनी बरसात होगी, ज़रूरत के इतनी होगी, उससे कम होगी या ज़्यादा होगी। ये एक बहुत बड़ा पजल होता है, एक बहुत बड़ा एक्सरसाइज होता है वेदर फोरकास्टिंग करना और बारिश के बारे में अंदाज़ा लगा पाना। और जैसा कि लेखक ने बताया कि Maldiv में पीने के पानी की कमी है, so it is difficult to get ground water and it is not fit for drinking. और वो समुद्र के बीच में ही है तो ग्राउंड वाटर में भी कहीं ना कहीं वो समुद्री पानी मिला हुआ निकल करके आ सकता है। That's why the people have been taught to set up a good system of rain water harvesting. इसीलिए वहाँ की सरकार ने वहाँ के लोगों को rain Water harvesting के लिए एक बहुत ही बढ़िया, एक बढ़िया टेक्निक सब लोगों को, सारे परिवार को उन्होंने सिखाया हुआ है। तो आगे हम लोग rain Water harvesting के बारे में ये जो टेक्निक वहाँ पर यूज़ की जा रही है वो भी थोड़ा सा देखते हैं। तो देखते हैं अगले पैराग्राफ में क्या है। Each newly built house is fitted with sloping roofs made up of corrugated iron. तो बताते हैं कि वहाँ पर जितने भी नए घर बनते हैं उनका जो रूफ होता है, उसकी जो छत होती है, छप्पर होती है, वो स्लोपिंग होती है, एक एंगल पर नीचे की तरफ में झुकी हुई होती है। और ज़्यादातर छतें, ज़्यादातर छप्पर जो है घरों की, वो आयरन फोल्ड्स की बनी होती हैं, इसीलिए लिखा है कॉरुगेटेड आयरन सीट्स।
This is ideal for collecting rain water. Gutters are nailed to the base of the roof and the sealed off at one end. तो ये भी है कि ये सारे के सारे जो घर होते हैं, नए घर बनते हैं, उनकी छतें लोहे की सीट्स की होती हैं, जिससे पानी को इकट्ठा करना, बारिश के पानी को इकट्ठा करना बड़ा आसान होता है। और इसके साथ में ही एक गटर फिक्स किया हुआ होता है ताकि बारिश का पानी ऐसे करके निकलेगा और सीधे वो उस गटर में चला जाया करेगा। और उस गटर का एक सिरा खुला होता है जहाँ से पानी, बारिश का पानी इकट्ठा होता है, दूसरा सिरा बंद होता है। So the other end of the gutter has a pipe that leads to a huge tank made of cement. तो उस गटर का जो दूसरा हिस्सा होता है वो पाइप से जुड़ा हुआ होता है, जिसके साथ में एक सीमेंटेड बड़ा सा टैंक होता है, water tank. The pipe is extended in such a way as to deliver the water into the tank. The tank has a tap at its base. Some houses have a system for locking the locking the tap also. तो हम लोगों ने क्या पढ़ा कि बारिश का पानी छत से होकर के गटर में इकट्ठा होता है, गटर से पाइप के जरिए एक सीमेंटेड टैंक जुड़ा हुआ होता है और वो पाइप कुछ इस तरीके से जुड़ा होता है कि वो टैंक को पानी दे सके। और टैंक में उसके बेस में एक नलके का सिस्टम, वही वाटर टैप जो हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं वो भी लगा होता है, ताकि ज़रूरत पड़ने पर उसे ओपन किया जा सके, क्लोज किया जा सके, अगर या वहाँ से पानी कहीं और सर्कुलेट करना हो तो ये काम भी किया जा सके। So once the tank in the house where I lived ran dry. तो लेखक बता रहे हैं कि कुछ ऐसा हुआ कि एक बार वो जिस घर में रहते थे Maldiv में, उस टैंक का पानी सूख गया। Once the tank in the house where the writer lived ran dry, I did not have to worry. उन्हें चिंता करने की जरूरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि the school had plenty of water all through the year. Can you guess why? The area of the school roof being extremely large, the amount of water collected is greater. तो लेखक बता रहे हैं कि जब उनके कमरे के टैंक का पानी खत्म हो गया किसी वजह से, तो भी उनके लिए परेशानी की बात नहीं थी, क्योंकि उनका जो कमरा था, रहने का रेजिडेंस था, वो स्कूल के पास ही था और स्कूल का कैंपस बड़ा हुआ करता है और उस साल काफ़ी बारिश भी हुई थी। तो स्कूल में जितने भी बिल्डिंग्स होंगे, जितने भी क्लासरूम्स होंगे, केबिन होंगे, ऑफिस होंगे, सबकी छतों से जोड़ करके अगर गटर से वाटर टैंक में पानी इकट्ठा हो तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो, you can guess it very well कि कितना पानी इकट्ठा हो जाएगा और ये कितने लोगों के काम आ सकता है। और इसीलिए लेखक ने लिखा भी है कि उनके लिए चिंता करने की बात नहीं थी, because the area of the school roof being extremely large.
So after a long dry spell one night there was a heavy downpour. और वो आगे ये भी बता रहे हैं कि वहाँ जब जून के दिनों में एक बार काफ़ी दिनों तक गर्मी पड़ी, काफ़ी दिनों तक बारिश नहीं हुई, फिर एक रात वहाँ पर काफ़ी ज़ोरदार बारिश हुई। तो इसमें चिंता की तो बात ही नहीं है, बारिश होने के बाद में सारा का सारा पानी टैंक में इकट्ठा हो जाएगा जो इन लोगों के काम आने वाला है। तो लेखक आगे लिखते हैं कि I was delighted because that meant that my tank was filling up. तो बारिश होगी और छत से पानी इकट्ठा होगा टैंक में, तो सिर्फ स्कूल बिल्डिंग का तो नहीं होगा, जितने भी घरों में ये सिस्टम बनाया हुआ है, ये टेक्निक यूज़ किया जा रहा है, उन सारे घरों में पानी इकट्ठा हो जाएगा। इसीलिए लेखक काफ़ी खुश थे क्योंकि अब उनके टैंक में भी पानी भरा जा रहा था। But the next morning the tank was empty. अब ये सरप्राइज होने वाली बात है कि अगली ही सुबह वो टैंक खाली हो गया। क्यों? The early rains of the seasons are allowed to flow to waste so as to clean the roof and the tank before the water is stored. I had never thought of that. चूँकि लेखक को इस बारे में अच्छी सी जानकारी नहीं थी या ये उनका पहला अनुभव था Maldiv में रहने का ऐसी जगह पे, तो होता ये है वहाँ पे कि जब भी वहाँ बारिश की सीज़न में पहली बारिश होती है तो पहली बारिश के पानी को वो अपने टैंक में स्टोर करके नहीं रखते। उनका ये सोचना है और ये सोचना काफ़ी हद तक सही भी है कि पहली बारिश से घर की छतें धुल जाएंगी, टैंक धुल जाएगा, पाइपलाइन धुल जाएगी, गटर धुल जाएगा और जो भी कचरा कहीं भी फंसा है वो बाहर निकल जाएगा और इस तरीके से नेचुरली वो टैंक एक बार को साफ हो जाएगा। तो इसीलिए पहले बारिश के पानी को वो लोग टैंक में स्टोर नहीं करते और ये बात लेखक को पहले से पता नहीं थी। So people all over the world are harvesting rain water. Yet in our country large amounts of rain water are lost. Its use should be encouraged at the family and school level. We need rainwater. It is abundant. Rainwater is abundant, safe and very sweet and pleasant to drink. तो आखिरी पैराग्राफ में लेखक लोगों को मोटिवेट करना चाहते हैं, इंस्पायर करना चाहते हैं कि पूरी दुनिया में लोग बारिश के पानी को इस तरीके से अपने पास इकट्ठा करके रख रहे हैं। लेकिन हमारे देश में अभी ये चलन ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ है। सरकार कोशिश कर रही है, कुछ पढ़े लोग लिखे लोग इस बारे में प्रयास कर रहे हैं और लेकिन इसको बड़े पैमाने पर किए जाने की ज़रूरत है क्योंकि अभी भी हमारे देश में काफ़ी सारा rain वाटर लोस्ट हो जाता है। Rain वाटर लोस्ट अगर खो जाएगा, अगर हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आखिर कहाँ जाएगा? ये खेतों में चला जाएगा, नदियों में चला जाएगा, बह करके कहीं और चला जाएगा। और हमें फिर से पानी के लिए, fresh water के लिए, डोमेस्टिक पर्पस के लिए पानी को यूज़ करने के लिए we will have to waste energy. हमें बिजली खर्च करनी होगी नदी से पानी लाने के लिए, ज़मीन के अंदर से पानी खींचने के लिए। उसे हम मिनिमाइज कर सकते हैं। We can save electricity also. तो इसीलिए लेखक कहते हैं कि ये हर परिवार के लिए और हर स्कूल वालों को इस चीज़ के लिए इनकरेज किए जाने की ज़रूरत है। हमें बारिश की पानी की ज़रूरत है, इसका काफ़ी इम्पोर्टेंस हो सकता है। ये भरपूर मात्रा में है, सुरक्षित भी है, इसका टेस्ट भी अच्छा होता है और हम लोग इसे थोड़ा सा प्योरीफाई करके पीने के इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और तो और अगर हम चाहें तो या बहुत सारे छोटे किसान या मध्यम दर्जे के किसान अगर सही से rain wash rain water harvesting की टेक्निक यूज़ करते हैं, so they can store water for irrigation purpose also. वो अपने खेतों की सिंचाई करने के लिए भी पानी जमा करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस चैप्टर में पढ़ा rain वाटर के बारे में। ये आ, rain Water harvesting का इंट्रोडक्टरी चैप्टर था और इसके साथ साथ में लेखक ने थोड़ा सा ये भी बताने की कोशिश की कि ये कैसे ये सिस्टम काम करता है, कहाँ उन्होंने इस प्रैक्टिस को देखा लोगों को इस्तेमाल करते हुए और कैसे हम लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं पानी की, पानी का प्रॉपर इस्तेमाल करने के लिए, बिजली बचाने के लिए और लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि हाँ rain वाटर का ये इम्पोर्टेंस है। क्योंकि हम सब लोग ये तो जानते हैं कि दुनिया में पानी की कमी नहीं है, लेकिन दुनिया में fresh water की कमी है, पीने के पानी की कमी है। हम लोग नदी का पानी या समुद्र का पानी सीधे-सीधे नहीं पी सकते। So okay, so your chapter is finished here. Now we will move to the section of glossary where we discuss about new words used in this chapter. So first word is shortage. Shortage का मतलब है कमी, not having enough. Thrilling, very happy, exciting. Adventure, ये हम लोगों ने अभी पढ़ा था। तो एडवेंचर का मतलब होता है an act of doing unusual thing, साहसिक काम करना, रोमांचक काम करना जिसमें थोड़ा सा डर हो, थोड़ा सा नयापन हो। And what is meant by harvesting? Very simple, collecting, storing yields. तो harvesting का मतलब होता है फसल कटाई करके इकट्ठा करना, अन्न को जमा करना। और यहाँ पर हम लोग बारिश के पानी को हार्वेस्ट करने की बात कर रहे हैं, उसे भी इकट्ठा करने की बात कर रहे हैं।
Next word is domestic, that is adjective, it means that household, घरेलू। अगला शब्द है आर्कीपेलेगो, इसका मतलब है ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि Maldiv कितने सारे द्वीपों का समूह है, कितने सारे टापुओं का समूह है। ये 1190 टापुओं का समूह है और ऐसे ग्रुप को, ग्रुप ऑफ आइलैंड को आर्कीपेलेगो बोलते हैं। Next word is ground water. Ground water वो है जहां पर हमें पीने का पानी जमीन के अंदर से मिलता है। Water that comes from the wells and springs, जो जमीन के अंदर से जो झरने फूटते हैं, कुएं होते हैं या बोरिंग का पानी। कॉरुगेटेड, हम लोगों ने कॉरुगेटेड आयरन सीट्स के बारे में पढ़ा जिसका इस्तेमाल होता है घर की छतों पर। These are iron sheets made into folds, वो उसमें धारियाँ बनी होती हैं, छोटे छोटी नालियाँ बनी होती हैं जिससे baarish का पानी आसानी से इकट्ठा होकर के नीचे गिर सकता है, छत पर ज़्यादा लोड या प्रेशर नहीं होगा। Gutters, a long pipe fixed at the edge of a roof to carry water, एक तरह का नाला, मैन मेड आर्टिफिशियल नाला। Delighted, delighted means pleased, feeling happy. Downpour, downpour का मतलब होता है baarish होना, अच्छी खासी baarish होना। एबंडेंट, एबंडेंट का मतलब है किसी चीज़ का भरपूर होना। प्लेंटी, इनफ। आखिरी वर्ड है इस सेक्शन का severe, S C V E R E, इसका मतलब होता है टू मच, कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा हो जाना। तो इस तरीके से हम लोगों ने आपका ये चैप्टर फिनिश किया अभी अभी, जिसका नाम था Harvesting Rain. आगे चल करके हम लोग इस चैप्टर का एक फॉलो सेशन कंडक्ट करेंगे जिसमें मैं इसका क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने के बारे में बताऊंगा। तब तक के लिए मैं आपसे एक बार फिर से याद दिलाना चाहूँगा, मेरा चैनल याद रखें, इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और पढ़ने वाले बच्चों को बताएं, चाहे वो एन सी ई आर टी का सिलेबस फॉलो करते हों या Bihar Board का। मैं सबके लिए काफ़ी सारे लेक्चर्स डाल रहा हूँ। तो मेरे चैनल का नाम है New Age Coaching, इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं, हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।